नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं एक बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में। सबसे पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अपने आप के बारे में एक बार सोचिए और देखिए कि आपके पास कितनी सारी पावर्स हैं। सबसे महत्वपूर्ण चीज जो आपके पास है वो है आपकी सांसें। ये ऑक्सीजन प्रकृति में जो हम ले रहे हैं ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और हमारे पास वो पावर है कि हम इसे ले पा रहे हैं, क्योंकि अगर सांसें नहीं हैं मतलब कि आपकी मृत्यु हो चुकी है और आपका अस्तित्व समाप्त हो चुका है। इसी वजह से आप सभी को बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करना चाहिए इस प्रकृति का कि ये प्रकृति आपको जीवन जीने का एक मौका दे रही है। इसके बाद आपके पास पावर है कि आप अपने आप को कहीं पर भी लेकर के जा सकते हैं, मतलब कि इस शरीर के साथ आप कहीं पर भी मूव कर सकते हैं, आप किसी भी व्यक्ति से बात कर सकते हैं, आप कई तरह की चीज़ों को सोच सकते हैं और आप अपने सोचने की क्षमता को बढ़ा सकते हैं और आप बहुत सारी चीज़ें इस प्रकृति में कर सकते हैं। सो हम बहुत ज़्यादा खुशकिस्मत हैं कि हमारे पास ये मौका है कि हम अच्छी चीज़ें करने का प्रयास करें और अच्छी चीज़ें करते हुए आगे बढ़ें। बट एक तरफ जहां पर हम अच्छी चीज़ सोच सकते हैं, अच्छी चीज़ों को कर सकते हैं, वहीं पर हम on the other side of the coin खराब चीज़ों को भी सोच सकते हैं और खराब चीज़ें भी कर सकते हैं। और यही प्रकृति है और यही प्रकृति के साथ हमारा एक संबंध है। अगर हम इस संबंध को अच्छा बनाएंगे तो प्रकृति हमें रिटर्न में बहुत अच्छी चीज़ें देंगी और हमें कई सारी अच्छी चीज़ें देखने का और ज़्यादा अच्छे मोमेंट्स महसूस करने का मौका मिलेगा। बट यहीं पर अगर हम प्रकृति के साथ खराब संबंध को स्थापित करते हैं तो हम सभी भी खराब चीज़ें ही देखेंगे और खराब चीज़ों में ही अपने आप को महसूस करेंगे। अगर प्रकृति हमसे रूठ जाए तो हमारे पास जीने के लिए कुछ नहीं बचेगा। हमारे पास अच्छा जीवन जीने के लिए कोई चीज़, कोई महत्व, कोई इच्छाएं, आकांक्षाएं नहीं बचेंगी। बट अगर प्रकृति हमारे साथ और खुश हो जाए तो हम अपनी इच्छाओं को, अपनी आकांक्षाओं को और ज़्यादा बढ़ा देते हैं। आप समझ रहे हैं यहाँ पर दो चीज़ों के बारे में बात हो रही है। The one is the positive point and the another one is the negative point. इसे अगर हम मैथोलॉजी में ले लें तो इसमें दो शब्द यूज किए जाते हैं, देव और असुर।
देवताओं के साथ और असुरों के साथ अगर यहाँ पर क्रियाएं कर ली जाएं तो बहुत सारी चीजें पॉजिटिव और बहुत सारी चीजें नेगेटिव हो जाती है। यही प्रकृति जो है, यही प्रकृति आपके लिए देव का भी कार्य कर सकती है और यही प्रकृति आपके लिए असुर का भी, राक्षस का भी कार्य कर सकती है। अब ये कैसे, मैं आपको समझाता हूं। ग्रहों की चाल में एक बहुत बड़ा बदलाव होने वाला है और इन ग्रहों की चाल में ये बहुत बड़ा बदलाव एक तरह से आप कह सकते हैं कि एक लड़ाई के बराबर रहेगा, एक ऐसी लड़ाई जो देवों और असुरों के बीच में होने वाली है। यहां पर देवगुरु बृहस्पति रेट्रोगेट होने वाले हैं। देवगुरु बृहस्पति रेट्रोगेट होकर के देश और दुनिया में कई सारे बड़े बदलाव लेकर के आएंगे, पर देश और दुनिया के साथ ही कुछ बहुत बड़े बदलाव इस प्रकृति में भी देखने को मिलेंगे। आज मैं आपको जो बताने वाला हूं, प्रकृति के बदलाव के बारे में हम बात करेंगे, देश और दुनिया के और आपके पर्सनल लाइफ के बदलाव के बारे में वीडियो में आपको अलग से दूंगा। सो यहां पर प्रकृति के साथ इस जुपिटर के रेट्रोगेशन को थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये कौन सी बड़ी घटना यहां पर घटने वाली है और ये घटना इतनी महत्वपूर्ण क्यों है। देखिए, इस बात को ध्यान से समझिएगा थोड़ा सा। देवगुरु बृहस्पति अभी जो है वो वृषभ राशि में गोचर कर रहे हैं। टॉरस साइन में देवगुरु बृहस्पति जब रेट्रोगेट होंगे तो बहुत सारी चीजें यहां पर देखने को मिलेंगी। कैसे, इसको थोड़ा सा समझते हैं। अगर हम यहां पर देवगुरु बृहस्पति को पहले समझें तो देवगुरु बृहस्पति प्रकृति के कारक माने जाते हैं। कहते हैं कि पृथ्वी अपनी जगह पर स्टेबल है, इसका प्रमुख कारण ही देवगुरु बृहस्पति हैं। जुपिटर अगर यहां पर नहीं होता तो पृथ्वी का अस्तित्व नहीं होता। इस वजह से देवगुरु बृहस्पति यहां पर बहुत बड़े जीव कारक माने जाते हैं, बहुत बड़े प्लैनेट में माने जाते हैं। साथ ही साथ ग्रहों के आप कह सकते हैं गुरु या देवों के गुरु कहा जाता है देवगुरु बृहस्पति को। अब ऐसी परिस्थिति में जब हमारे जीवन में आध्यात्म के कारक हैं देवगुरु बृहस्पति, हमारे जीवन में वेल्थ के कारक हैं देवगुरु बृहस्पति, हमारे जीवन में इस जीव के कारक हैं देवगुरु बृहस्पति, हमारे जीवन में एक स्पिरिचुअलिटी के साथ साथ प्रॉस्पेरिटी के कारक हैं देवगुरु बृहस्पति, और देवगुरु बृहस्पति ही अपनी चाल को उल्टा कर दें, वक्री गति से चाल आरंभ कर दें, तो ये सारी की सारी चीजें जो है वो एक ही झटके में कहीं ना कहीं रुक सी जाएंगी, थोड़ा सा स्लो डाउन हो जाएंगी और ये सारी चीजें थोड़ा सा आपके जीवन में ऑब्स्टिकल लाना शुरू कर देंगी। इस तरह के प्रभाव दिखाई देते हैं। और ये सारी चीजें इस बार इसीलिए इंपॉर्टेंट होने वाली हैं क्योंकि ये जो मूवमेंट होने जा रहा है ये वृषभ राशि में होने जा रहा है। अब वृषभ राशि यहां पर शुक्र का कारक है और शुक्रदेव शुक्राचार्य असुरों के गुरु हैं। अब इसी वजह से यहां पर the clashes between the asuras and devas कहा गया है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट इक्वेशन यहां पर बन जाती है।
एक तो आप देखेंगे कि वृषभ राशि अर्थ एलिमेंट में काउंट होता है और अर्थ एलिमेंट में जब देवगुरु बृहस्पति रेट्रोगेट हो जाएं और सामने के सामने आपको शुक्रदेव का भी प्रभाव देखने को मिल जाए तो ये समय देश और दुनिया के लिए प्लस इस प्रकृति के लिए, इस यूनिवर्स के लिए एक बहुत बड़ा मूवमेंट बन जाता है। इसी वजह से ये समय बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। इसी के साथ साथ इस मूवमेंट में अगर आप देखेंगे तो कुछ और महत्वपूर्ण चीज़ें देखने को मिलेंगी। Ketu का प्रभाव जो है वो गुरु देवगुरु बृहस्पति के ऊपर देखने को मिलेगा। इसी समय में Saturn का रेट्रोगेशन यहाँ पर दिख रहा है। इसी समय में हमें यहाँ पर Rahu और Ketu का रेट्रोगेशन दिख रहा है और देवगुरु बृहस्पति की वक्री गति यहाँ पर और कई सारी चीज़ों को प्रभावित करते हुए नजर आ रही है। इसी वजह से प्रकृति रौद्र रूप लेते हुए नजर आएगी। इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। अब प्रकृति जब रौद्र रूप लेती है, प्रकृति जब अपना स्ट्रक्चर डिस्टर्ब करने की कोशिश करती है, तो वहां पर कई सारी नेगेटिव चीजें होना शुरू हो जाती है। इसीलिए आप हिस्ट्री उठा के देख लीजिएगा, ये आज की बात नहीं कर रहा, ये इतिहास की बात कर रहा हूं। जब जब देवगुरु बृहस्पति वृषभ राशि में रेट्रोगेट हुए हैं, तब तब प्रकृति में कोई तूफान उठा है। प्रकृति में किसी तरह का कोई आप हरिकेन कह सकते हैं, साइक्लोन कह सकते हैं, कोई विस्फोटक घटना कह सकते हैं, कोई आप बहुत भयंकर तूफान जिसकी वजह से कई सारे लोगों को नुकसान हो, तो इस तरह की चीज़ हमेशा देखी जाती है। इस वजह से इस बार भी कहीं ना कहीं इस तरह की घटनाएं ज़रूर ज़रूर देखने को मिलेंगी जिसमें प्रकृति की वजह से कोई बड़ा नुकसान हो। देखिए, आप गाड़ी चला रहे हैं और एक्सीडेंट हो गया, वो एक अलग चीज़ है, बट आपने सोचा भी नहीं, भूकंप आया और आपकी पूरी की पूरी लाइफ उथल पुथल हो गई, तो ये प्रकृति का एक रौद्र रूप काउंट होता है। और इसी वजह से देवगुरु बृहस्पति के रेट्रोगेट होते ही प्रकृति अपना रौद्र रूप धारण करेगी, इस तरह की योग यहाँ पर दिखाई देते हैं। अब देवगुरु बृहस्पति रेट्रोगेट कब कर रहे हैं? नाइन्थ अक्टूबर 2024, यहां से 119 दिन 119 डेज का समय रहेगा और ये 119 डेज का समय जो है ये देवगुरु बृहस्पति के रेट्रोगेशन पीरियड को काउंट करेगा। और इसी वजह से यहाँ पर आने वाले 120 दिनों में कई सारी घटनाएं ऐसी घटेंगी जो कि अचंभित करने वाली घटनाएं रहेंगी, आश्चर्यचकित करने वाली घटनाएं, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति स्पिरिचुअलिटी से कनेक्ट करते हैं। तो स्पिरिचुअलिज्म में आपके मन में विचार उत्पन्न हो सकते हैं। इसको कहा जाता है एक सिंपल लैंग्वेज में कि आपके अंदर का राक्षस नहीं जागना चाहिए, पर क्योंकि देवगुरु बृहस्पति रेट्रोगेट होते हैं, आपके अंदर का राक्षस जाग जाता है।
अब आप अगर अध्यात्म से जुड़ेंगे तो आप देवों की तरफ जाएंगे, आप अगर राक्षसी प्रवृत्ति को अपनाएंगे तो आप असुरों की तरफ जाएंगे। तो यह समय आपके लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाएगा कि आप अपने अंदर किस तरह की भावनाओं को जन्म देते हैं। देखिए, अगर आप सुबह उठते ही एक अच्छे एनवायरनमेंट में अपने आप को लेकर के जाएं, लाइक सुबह सुबह उठते ही बालकनी से बाहर देखना, चिड़ियों का चहचहाना, अच्छे खासे फूलों का खिलना और प्रकृति के एक अच्छे रूप को देखना, आपके मन में बहुत अच्छी भावनाएं आएंगी, आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिव महसूस करेंगे और आपका वो पूरा दिन भी बहुत अच्छा जाएगा। और एक आप देखें कि सुबह उठते ही आपके बालकनी से बाहर बहुत ज़्यादा चिल्लम चिल्लाहट हो रही है, बहुत तेज़ कोई बहुत गंदी स्मेल आ रही है और उठते ही आपका मूड खराब हो गया, आपका जो, आपकी जो भावनाएं हैं वो खराब हो गई और उसकी वजह से आपका वो पूरा दिन खराब होता हुआ नजर आएगा। तो ये जो आने वाला समय आपका अच्छा जाएगा और आने वाला समय आपका खराब जाएगा, इसके लिए जो वो मूवमेंट क्रिएट होगा वो इन 120 दिनों में क्रिएट होगा। अब आपके ऊपर है कि आप अपनी लाइफ को एक लंबे समय तक अच्छा रखना चाहते हैं या एक लंबे समय तक खराब रखना चाहते हैं और आप किस तरह से अपनी लाइफ को आगे लेकर के चलना चाहते हैं। इससे पहले अगर ये रेट्रो, रेट्रोगेशन की बात करूं, 2012 में ये रेट्रोगेशन हुआ था और तब एक बात उठी थी कि 2012 में सब कुछ पानी में डूब जाएगा। ये बात उठी ही इसी वजह से थी क्योंकि देवगुरु बृहस्पति वृषभ राशि में थे और इस तरह का एक मूवमेंट बन रहा था कि सब कुछ डूब जाएगा, जीवन समाप्त हो जाएगा। आप सभी को याद होगा 2012 की घटना, जब 2012 में इस तरह की बातें बहुत पीक पर चल रही थी कि 2012 में पानी की वजह से प्रलय आने वाली है। इससे पहले भी अगर आप देखेंगे तो सन 2000 में आप देख लीजिएगा, उस समय भी इस तरह की चीजें देखने को मिलेंगी जहां पर कुछ ऐसा जो कि मानव प्रकृति में उथल-पुथल लेकर के आया। तो इस तरह की घटनाएं यहां पर हमें अब आने वाले समय में देखने को मिलेगी। और यहां पर सबसे ज्यादा टारगेट किस चीज को किया जाएगा? सबसे ज्यादा टारगेट किया जाएगा आपके बिलीफ सिस्टम को। आपका बिलीफ सिस्टम, आपका विश्वास कमजोर होता हुआ नजर आएगा क्योंकि आप सही और गलत की पहचान नहीं कर पाएंगे। जैसे मैंने कहा, the clash between the asuras and devas, मतलब कि लाइफ में दो चीजें, पॉजिटिव और नेगेटिव चीज के बीच में बहुत बड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग यहां पर क्रिएट होती हुई नजर आएगी और इस मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से आपका बिलीफ सिस्टम कमजोर होता हुआ नजर आएगा। इस तरह के योग यहां पर बनने वाले हैं। अगर आप चाहते हैं कि आप सभी स्ट्रांग बने, अगर आप चाहते हैं कि इस प्रकृति के साथ अच्छे संबंध बना करके चलें, अगर आप चाहते हैं कि आप सभी प्रकृति के साथ सहयोग देने की कोशिश करें, तो आप सभी को सबसे पहली चीज करनी है अपना बिलीफ सिस्टम स्ट्रांग करना है। अपने बिलीफ सिस्टम को किसी भी तरह से कमजोर नहीं होने देना है।
एक अच्छी बात यह रहेगी कि जब ये दौर शुरू होगा उस समय नवरात्रि का पीरियड रहेगा, हम सभी माता रानी की आराधना में अपने आप को लीन रखेंगे और इसी वजह से आप सभी के पास एक बहुत बड़ा मौका है कि आप अपनी असुरी शक्तियों को दबा दें, अपनी देव शक्तियों को जागृत करने का प्रयास करें। मतलब कि अपने मन में पॉजिटिविटी धारण करके रख लीजिए, चाहे परिस्थिति कितनी भी नकारात्मक क्यों ना हो जाए, अपने आप को नकारात्मक ना होने दें, इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा। जब आप ये चीज करेंगे तो आप अपने बिलीफ सिस्टम को स्ट्रांग करेंगे और जुपिटर के इस रेट्रोग्रेशन पीरियड को आप आराम से निकालते हुए नजर आएंगे। हर व्यक्ति के जीवन में ये समय बहुत महत्वपूर्ण रोल प्ले करता हुआ नजर आएगा। नोट करके रख लीजिएगा, नाइन्थ अक्टूबर से आने वाले 120 दिन इस प्रकृति के लिए, इस सृष्टि के लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाले हैं और इसकी वजह से आप सभी के जीवन पर भी इसका प्रभाव पड़ेगा, इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा। ये समय जो रहेगा ये नेचर में बहुत बड़ा रोल प्ले करता हुआ नजर आएगा। कई देशों में कई तरह की घटनाएं घटेंगी, जिसके ऊपर मैं आपको अलग से एक सेपरेट वीडियो बना के दूंगा कि देशों में किस तरह की चीजें देखने को मिलेंगी। आपके अपने जीवन में आप सभी किस तरह से चीज़ों में बदलाव लेकर के आ सकते हैं और कौन-कौन सी चीज़ों पर आपको महत्वपूर्ण तरीके से फोकस करना है, इसके ऊपर भी मैं आपको एक अलग से डेडिकेटेड वीडियो दे दूंगा, नहीं तो ये वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा और आप सभी को देखने में थोड़ी सी परेशानी रहेगी। इस वीडियो का मेरा मेन मकसद जो था ये था कि अपने बिलीफ सिस्टम को स्ट्रांग बना करके रखिए और अपने अंदर देव और असुर की जो लड़ाई है उसे थोड़ा सा बंद करके रखिएगा, क्योंकि अभी इस तरह की चीजें शुरू हो जाएंगी जहां पर आरोप प्रत्यारोप शुरू हो जाएगा, जहां पर नेगेटिव पॉजिटिव शुरू हो जाएगा, देश और दुनिया में कई सारी घटनाएं देखने को मिलना शुरू हो जाएंगी और जिसकी वजह से आप सभी का विश्वास इस दुनिया से खत्म होता हुआ नजर आएगा। इस तरह के योग यहां पर बनते हैं। आप सभी को अपने आप को पॉजिटिव बना करके रखना है, अपने आप को हर तरह से सक्षम बना करके रखना है और हर तरह से अपने बिलीफ सिस्टम को स्ट्रांग बना करके रखना है, ताकि आप सभी इस कठिन समय में अपने आप को आराम से स्टेबल रख करके चलें और आपको किसी भी तरह की कोई तकलीफ ना देखने को मिले। उम्मीद करता हूं कि मेरे मैसेज को आप समझ गए हैं। देवगुरु बृहस्पति के इस रेट्रोग्रेशन के ऊपर और कई सारी जान-, जानकारी मैं आपको आने वाली वीडियोस में देने वाला हूं, जो आप सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है। तब तक के लिए आप सभी स्ट्रांग बनिए, सचेत रहिए और विश्वास को थोड़ा सा बना करके रखिए। दुनिया खत्म नहीं होने वाली है और कोई भी चीज़ यहाँ पर खत्म होने वाली नहीं है, इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। और कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।